हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani total gas की और आधे परसेंट के आसपास की तेज़ी के साथ बंद रहा और वॉल्यूम जो है अच्छा खासा रहा। यहाँ पर हमने सवेरे भी बात की थी कि ये जो अदानी ग्रीन और टोटल एनर्जीज, उसकी अगर बात करें तो वो जो जॉइंट वेंचर होने वाला है उसकी जो अपडेट आई है उसका जो है एक पॉजिटिव इम्पैक्ट इसके ऊपर भी पड़ सकता है। क्यों, वो हम चर्चा करेंगे। पहले यहाँ पर हम देख लेते हैं आज के कारोबार की बात। तो यहाँ पर एक तेज़ी की बात, डिलीवरी वॉल्यूम की बात करें तो अच्छी खासी उठी है, साढ़े छब्बीस लाख के आसपास के साथ साथ यहाँ पर देखें इकहत्तर परसेंट, मतलब कि सौ शेयर अगर ट्रेड होते हैं तो सेवेंटी वन शेयर तो उसकी तो डिलीवरी उठ जाती है। कहीं ना कहीं यहाँ पर ये भी चीज़ अभी अच्छी यहाँ पर दिख रही है। कई दिनों से ये सिलसिला जो है लगातार चल रहा है, कोई ना कोई खरीद रहा है इसके अंदर और ये चीज़ यहाँ पर दिख रही है। डेली चार्ट के ऊपर थोड़ा सा जूम करके यहाँ पर देखें तो आप इसको देख सकते हैं, अच्छा खासा वॉल्यूम, अच्छी खासी खरीदारी हुई। अब यहाँ पर अभी ये पैटर्न बना हुआ है, ये जो है लोअर हाई का ये ब्रेक हो सकता है। अगर ये आठ सौ पैंसठ, आठ सौ सत्तर के लेवल को क्रॉस कर दे फिर जो है ये थोड़ा सा स्ट्रेंथ वापस आ सकती है। और इस इसकी अब ऐसा लग रहा है कि कोशिश हो रही है, लेकिन अभी ये हो नहीं पा रहा। अभी पंद्रह मिनट का चार्ट हम देखें तो आज के दिन क्या हुआ, ऊपर गया, फिर थोड़ा नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया और यहाँ पर थोड़ा सा वॉल्यूम के अंदर जो आखिर में जो है आधे घंटे में बढ़ा था, यहाँ पर खींचने की कोशिश की या फिर यहाँ पर सेलिंग की जो है एक कोशिश हुई, ऐसा लग रहा है। लेकिन बायस भी है, यहाँ पर ये चीज़ साफ साफ दिख रही है। अब यहाँ पर वीकली चार्ट देखें, उससे पहले इस वीडियो को आप देख सकते हैं, दोपहर का यह वीडियो है, आप देखा ज़रूर करें। अदानी ग्रीन की अगर बात करें, क्या है अपडेट थी कि adani group की कंपनी अदानी ग्रीन ने सोलर एसेट को मैनेज करने के लिए टोटल एनर्जीज के साथ 444 मिलियन डॉलर का जॉइंट वेंचर बनाया है। और ये टोटल एनर्जीज कौन है, जिनको नहीं पता उनको बता दूं, ये है adani total gas के अंदर जो प्रमोटर है इनके, एक तो adani group है, साथ साथ उतने ही फिफ्टी फिफ्टी इनका भी जो है दो, दोनों का मिलाकर जो है ये adani total gas बनता है। टोटल जो है कुछ 74-75 परसेंट के आसपास का प्रमोटर होल्डिंग है। इसके अंदर 50 परसेंट तो इनकी ही है, इसीलिए मैंने बोला है कि सब वीडियो आप देखा ज़रूर करें। तो ये टोटल एनर्जीज वही है, इनकी भी जो है पार्टनरशिप अच्छी खासी है adani total gas के अंदर। अब इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट कैसा पड़ सकता है वो हम देखेंगे। सो, इसके अंदर अगर देखें पिछले साल क्या हुआ था जब हिडनबर्ग की रिपोर्ट, अब इसको अच्छे से देखिए कि हिडनबर्ग की जब रिपोर्ट आई तब टोटल एनर्जीज ने क्या कहा था कि जब जब तक जो है सुप्रीम कोर्ट से वो क्लीन चिट नहीं मिल जाती, ये सब मामला साफ नहीं हो जाता, तब तक जो है हम और adani group के अंदर इन्वेस्ट नहीं करेंगे। पिछले साल की बात है। तो अब ये न्यूज़ आई है कि अब ये जो है इन्वेस्ट करने जा रहे हैं, तो ये चीज़ जो है इनके लिए भी फंडामेंटली नहीं बल्कि सेंटिमेंटली अगर बात करें तो एक पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है। कितना पड़ेगा वो वक्त बताएगा। पॉजिटिव मतलब कि जो है थोड़ा या बहुत, लेकिन पॉजिटिव इम्पैक्ट तो पड़ सकता है, क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि टोटल एनर्जीज की बात करें तो उनका भी जो है अब भरोसा adani group के ऊपर बढ़ रहा है। तो जो पहले उनको मतलब कि मुझे ऐसा लग रहा है कि उनको ऐसा लग रहा था कि जो इन्वेस्टमेंट इन्होंने किया है वो तो सही है, लेकिन हम आगे इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे। तो अब ये न्यूज़ आई है क्योंकि इन्होंने ये जॉइंट वेंच जॉइंट वेंचर करने जा रहे हैं, वो भी अच्छा खासा 444 मिलियन डॉलर का, तो मतलब कि दोनों मिलाकर अदानी ग्रीन और ये टोटल एनर्जीज, तो उससे जो है एक अच्छा खासा इसके ऊपर भी सेंटीमेंटल इफेक्ट पड़ सकता है। हाँ, वक्त लग सकता है, ऐसा नहीं है कि ये तो तुरंत ही मतलब कि हो जाए, लेकिन एक पॉजिटिव इम्पैक्ट कहीं ना कहीं ऐसा मुझे लग रहा है कि इसके ऊपर पड़ सकता है, क्योंकि इसके ऊपर अगर देखें इसके अंदर इनकी अच्छी खासी होल्डिंग है सैंतीस सैंतीस परसेंट के आसपास की। टोटल प्रमोटर होल्डिंग कितनी है, 74 से 75 परसेंट के आसपास की, उसके अंदर जो है 50 परसेंट तो टोटल एनर्जीज का है। I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा। और पिछले कुछ दिनों में भी जो है कुछ ऐसी खबरें आई थी कि उन्होंने वो कुछ जो है इन्वेस्ट कर सकते हैं या किया था, लेकिन इस बार भी अगर देखें तो ये साफ साफ इन्होंने किया है कि 444 मिलियन डॉलर का अब ये इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं। तो मतलब कि ये चीज़ कहीं ना कहीं पॉजिटिव दिख रही है adani total gas के लिए भी। और याद रखें फंडामेंटली नहीं बल्कि सेंटिमेंटल जो है इसका पॉजिटिव इफेक्ट पड़ सकता है, ऐसा मुझे लग रहा है। चलिए अब आगे देखते हैं वीकली चार्ट। तो यहाँ पर ढाई परसेंट की तेज़ी दिख रही है इस हफ्ते की बात करें, दो दिन की बात करें, फाइव और नाइन वीक का जो मूविंग एवरेज है उसके ऊपर निकल जाए अच्छा रह सकता है। साथ साथ ये जो अभी लेवल है आठ सौ इक्यावन, आठ सौ पचपन जो हाई बनाया था, वो लेवल जो है अभी भी एक जो है कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट दिख रहा है, क्योंकि कल भी हमने बात की थी, यहाँ पर देखे, यहाँ पर देखे कई बार इसने इस लेवल के आसपास सपोर्ट लिए थे। नीचे में आठ सौ रुपये, ऊपर में हज़ार, ये छोटी रेंज बनी हुई है। नीचे में साढ़े सात सौ, आठ सौ रुपये, ऊपर में जो है ये बारह सौ, साढ़े बारह सौ, वो एक बड़ी रेंज बनी हुई है। तो इसको बेयर्स ने क्या किया, इसके अंदर ऐसा लग रहा है कि इसको जानबूझकर नीचे तोड़ने की कोशिश की, लेकिन बुल्स ने ये होने नहीं दिया। कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि नीचे से एक अच्छी खासी खरीदारी आई थी जब ये साढ़े सात सौ रुपये के आसपास का लो बनाया था, इंट्राडे में ही हुआ था, तुरंत ही फिर भागा था शेयर, नीचे से ऊपर गया था। और हमने बात भी की थी कि अगर ये 800 के नीचे जाता है तो वापस से वहाँ से एक बाउंस बैक भी आ सकता है, बिल्कुल वही चीज़ हुई। तो अभी यहाँ पर ये लेवल जो है थोड़ा सा इंपॉर्टेंट दिख रहा है, साढ़े आठ सौ को अगर पार कर देता है तो अच्छा रह सकता है इसके लिए। वहाँ पर क्लोजिंग दे दे वीकली चार्ट के ऊपर तब। अब यहाँ पर देखें तो हल्का सा एम ए सी डी के अंदर, जैसे कि हमने कल बात की थी कि कल का दिन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रह सकता है। अब यहाँ पर देखें तो हल्का सा एक बुलिश क्रॉसओवर हुआ, थोड़ा बेहतर रहता तो और ज़्यादा अच्छा रह सकता था।
क्योंकि बुलिश क्रॉसओवर या बेरिश क्रॉसओवर का ये जो पहला बार है, अभी ये ग्रीन कलर का या फिर वो रेड कलर का बार बने यहाँ पर जब बना था बेरिश क्रॉसओवर का, वो जितना बड़ा बनता है उतना अच्छा रह सकता है। अभी ये छोटा सा बार बना है तो इसके अंदर स्ट्रेंथ के अंदर जो है थोड़ी सी कमी दिख रही है, लेकिन फिर भी बुलिश क्रॉसओवर हुआ है तो अगर आठ सौ पैंसठ सत्तर को अगर क्रॉस कर देता है तो अच्छा रह सकता है। अब यहाँ पर अगर देखें बुलिंजर बैंक को डेली चार्ट के ऊपर लगाया है तो अभी भी यहाँ पर भी वही चीज़ हुई थी, यहाँ पर भी वही चीज़ हुई थी, अभी यहाँ पर भी वही चीज़ हो रही है। इसकी जो मिडल लाइन है वहाँ पर ये रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, तो ये लेवल भी क्रॉस होना ज़रूरी है। तब ये जो ऊपरी लाइन है अभी तो नज़दीक यहाँ पर दिख रही है, क्योंकि इन दोनों का फासला यहाँ पर काफ़ी कम दिख रहा है, लेकिन वहाँ तक जाने की संभावना रह सकती है। लेकिन अगर यहाँ तक जाता है तो फिर जो है हो सकता है कि ये इसका जो कर्व जो है ऊपर लेना शुरू करे, क्योंकि ये काफ़ी सिकुड़ चुका है ऊपर और नीचे की अगर बात करें। लेकिन अगर इस लेवल को पार कर देता है तो ये और ऊपर जाने की संभावना रह सकती है। और आर एस आई को देखें तो 44 के आसपास है, न्यूट्रल कंडीशन में दिख रहा है यहाँ पर। सो ओवरऑल जो है यहाँ पर सिचुएशन जो है वो तो पॉजिटिव दिख ही रही है। साथ साथ कल जो है हम मंथली चार्ट के ऊपर जो है डिस्कस करेंगे, तो अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो सब्सक्राइब जरूर कर ले हमारे चैनल को। अभी इसके सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन हम देख लेते हैं। कल की अगर बात करें, कल भी हमने बात की थी कि थोड़ी सी वॉलेटिलिटी जो है इसके अंदर अब कल के दिन कम रह सकती है, और आज वही हुआ, थोड़ा सा कंसोलिडेशन हुआ कल की थोड़ी सी तेज़ी के बाद। तो आधे परसेंट की तेज़ी, 850 का प्राइस, पहला रजिस्टर इसका यही दिख रहा है। अब पहले सपोर्ट की बात करें तो सपोर्ट जो है 830 से लेकर 825 का जोन यहाँ पर दिख रहा है, उसके नीचे 810 से लेकर 800 का जोन, उसके नीचे जो है ये लेवल अगर ब्रेक होता है तब की बात है, फिर जो है ये 780 से 750 का जो लेवल है वहाँ तक जाने की संभावना रह सकती है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे कि हमने बात की थी कि यहाँ पर जो हुआ था, ये जो लो बनाया था, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये वर्स्ट अगर देखें तो जितना हुआ होना था वो हो चुका। अगर ज़्यादा से ज़्यादा गिरावट आती भी है, शॉर्ट टर्म की बात करें तो यहाँ तक आ सकता है, वो भी अगर बाज़ार के अंदर गिरावट आती है तब की बात है, अदरवाइज़ आठ सौ रुपये जो है एक अच्छा सपोर्ट का काम कर सकता है। रजिस्ट्रेशन की बात करें तो पहला रजिस्ट्रेशन 870 के आसपास, उसके बाद 900 से 920 और उसके ऊपर 950 से 900 हज़ार रुपये के आसपास का जोन। तो ये अभी इसके जो है शॉर्ट टर्म के रजिस्ट्रेशन दिख रहे हैं। हज़ार को पार करता है तब इसके अंदर एक अच्छी तेज़ी की संभावना रह सकती है। बाकी इसके अंदर ये अच्छा खासा वॉल्यूम, जिन्होंने भी यहाँ पर बेचा खरीदा, बेचा किसी ने भी बेचा, लेकिन इसके अंदर बाइंग भी अच्छी खासी हुई है, तो उन्होंने भी कुछ सोच समझ के ही खरीदा होगा, मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पर, क्योंकि हैवी अगर देखें तो यहाँ पर बाइंग हुई है क्वांटिटी अगर आप देखेंगे तो। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि कुछ ना कुछ जो है आने वाले समय में बड़ा हो सकता है। अब कितना वक्त लगता है वो, वो जो है वक्त बताएगा। कल हम वापस से चर्चा करेंगे और इसकी मंथली चार्ट के ऊपर हम डिस्कस करेंगे। कुछ पॉजिटिव संकेत जो है दिख रहे हैं, तो सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारे चैनल को और शेयर भी ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है। सो आज के वीडियो में इतना ही। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाई है, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.